C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ छियालीस। पाठ बारह। सुने कहानी। तोसिया का सपना। एक दिन तोसिया ने सपना देखा। तोसिया बहुत सपने देखती है। वो उठकर सपनों के बारे में बात भी करती है। तोसिया को सपना आया कि दुनिया के सारे रंग उड़ गए हैं। कहीं कोई रंग नहीं बचा। उसने देखा कि सब कुछ सफ़ेद सफ़ेद हो गया है। तोसिया उठी और सपने को याद करने लगी। वो एकदम से घबरा गई। तोसिया सोचने लगी कि क्या सचमुच रंग गायब हो गए हैं। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पृष्ठ के बीच में दिखाए गए चित्र में तोसिया अपने बिस्तर पर सोते हुए दिखाई गई है और वो सपना देख रही है। सपने में वो देख रही है कि सब रंग उड़ गए हैं। कोई रंग नहीं बचा, हर चीज़ सफ़ेद ही सफ़ेद है। दूसरा चित्र पृष्ठ में बाईं ओर नीचे बनाया गया है। इस चित्र में तोसिया इस सपने को देखने के बाद घबराकर उठ के अपने बिस्तर पर बैठी हुई दिखाई गई है। वो सोच रही है कि रंग गायब कैसे हो गए। पृष्ठ सैंतालीस। तोसिया रसोई में गई। वहाँ बहुत सारे रंग बिरंगे मसाले रखे हुए थे। लाल मिर्च, जीरा, हल्दी, धनिया, मेथी। तोसिया उठकर बाहर बगीचे में गई। वहाँ रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे। गेंदा, चमेली, सदाबहार, गुलाब, सूरजमुखी। तोसिया ने देखा कि उसके कपड़ों में रंग हैं। मम्मी पापा के कपड़ों में भी रंग हैं। घर में भी खूब सारे रंग दिख रहे थे। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र ऊपर बनाया गया है, जिसमें तोसिया अपने घर की रसोई में गई है। वहाँ उसे रंग बिरंगे मसाले नज़र आ रहे हैं। दूसरा चित्र पृष्ठ पर नीचे बनाया गया है, जिसमें तोसिया अपने घर के बगीचे में नज़र आ रही है। तोसिया देख रही है कि उसके मम्मी पापा बगीचे में काम कर रहे हैं और उसे बगीचे में ढेर सारे रंग भी दिख रहे हैं। पृष्ठ 48।
तोसिया मम्मी के साथ बाज़ार चल पड़ी। वहाँ खूब सारी रंग बिरंगी सब्ज़ियाँ थीं, गाजर, बैंगन, टमाटर, सेम, मटर। बाज़ार में पतंग की दुकान भी थी। दुकान में खूब सारी रंग बिरंगी पतंगें थीं, काली, पीली, नीली, हरी, नारंगी। मम्मी चुन्नी की दुकान पर गईं। वहाँ खूब सारी रंग बिरंगी चुन्नियाँ थीं। गुलाबी, बैंगनी, फिरोजी, आसमानी, भूरी। बाज़ार में गुब्बारे वाला खड़ा हुआ था। उसके पास खूब सारे रंग बिरंगे गुब्बारे थे। नीले, पीले, हरे, लाल, गुलाबी। तोसिया ने खूब सारे रंग देखे। वो खुश हो गई कि रंग गायब नहीं हुए हैं। वो रंगों को गिनने लगी। इस पृष्ठ पर नीचे बाज़ार का चित्र दिखाया गया है। पृष्ठ उनचास। तोसिया घर आकर दोपहर को सो गई। उसने उठकर देखा कि नानी की सहेलियाँ आई हुई हैं। उन सब के बाल सफ़ेद सफ़ेद हैं। तोसिया को एक बात याद आई। वो रात को नानी के साथ सोई थी, इसलिए सपने में सब सफ़ेद सफ़ेद दिखा होगा। तोसिया नानी के बालों को गौर से देखने लगी। वो नानी के बालों को छू छू कर देखने लगी। तोसिया सोचने लगी कि नानी के बाल सफ़ेद क्यों हैं? उसने नानी से पूछा कि उनके बालों का रंग कहाँ गया? नानी बोली कि पहले उनके बाल भी काले थे, फिर उनके बालों का रंग तोसिया के बालों में चला आया। लेखिका बरखा, क्रमिक पुस्तकमाला NCERT इस पृष्ठ पर बीच में एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें तोसिया अपनी नानी और उनकी सहेलियों के साथ बैठी दिखाई गई है। तोसिया अपनी नानी के सफ़ेद बालों को छूकर उनसे पूछ रही है कि उनके बाल सफ़ेद क्यों हैं। पृष्ठ पचास।
बातचीत के लिए। एक, क्या आप कभी कोई सपना देखकर खुशी या डर से उठे हैं? दो, अपने सपनों के बारे में बातचीत कीजिए। तीन, इस कहानी में कौन-कौन से रंग हैं?
चार, संसार में रंग ना हो तो कैसा लगेगा? खोजें जाने। कहानी का क्रम खोजिए, फिर उसे पढ़कर सुनाइए। तोसिया ने नानी से उनके सफ़ेद बालों के बारे में पूछा। तोसिया बाज़ार गई जहाँ रंगीन पतंगें, चुन्नियाँ और गुब्बारे थे। तोसिया बगीचे में गई जहाँ तरह-तरह के रंग बिरंगे फूल थे। तोसिया ने सपना देखा कि सब कुछ सफ़ेद हो गया है। तोसिया ने रसोई में रंगीन मसाले देखे। तोसिया घर आकर दोपहर को सो गई। इन सभी वाक्यों की बाईं ओर दी गई खाली जगह में आपको इन वाक्यों का सही क्रम लगाना है। शब्दों का खेल। एक, रंगों में छिपे शब्द खोजिए और लिखिए। जैसे गुलाबी में गुलाब, आसमानी में कौन सा रंग छिपा है वो लिखिए। बैंगनी में रिक्त स्थान, सिंदूरी में रिक्त स्थान।
पृष्ठ इक्यावन।
दो, रसोई में रंग। तोसिया ने रसोई में रंग ही रंग देखे। मिर्च रिक्त स्थान रंग की। काली मिर्च रिक्त स्थान रंग की। हल्दी रिक्त स्थान रंग की। सरसों रिक्त स्थान रंग की। धनिया पत्ती रिक्त स्थान रंग की। और मेथी दाना रिक्त स्थान रंग का। इन रिक्त स्थानों में आपको दी गई वस्तुओं के रंगों के नाम लिखने हैं। यहाँ दिए गए चित्रों को देखकर सुंदर सी कंदील बनाइए। कंदील बनाने के लिए हमें चाहिए रंगीन पेपर, कैंची और गोंद। इस पृष्ठ पर छह क्रम में दिखाया गया है कि आपको एक सुंदर सी कंदील रंगीन पेपर, कैंची और गोंद की सहायता से कैसे बनानी है।
पहले क्रम में जरूरत की सामग्री के चित्र बने हैं, जैसे कैंची, गोंद, रंगीन पेपर, फुट्टा और पेंसिल। दूसरे क्रम में दिखाया गया है कि हमें रंगीन पेपर को कहाँ से मोड़ना है। फिर तीसरे क्रम में हमें कैंची लेकर उसे बराबर की संख्या में सुंदर ढंग से लंबाई में काटना है। लंबाई में काटने के बाद हमारा रंगीन पेपर कैसा दिखेगा, ये क्रम संख्या चार में बताया गया है। फिर पांचवें क्रम में हमें रंगीन पेपर को बीच में से बराबर मोड़कर उसे लंबाई में खींचकर अंत के छोर पर गोंद से चिपका देना है और ऊपर उस कंदील को उठाने के लिए एक हैंडल भी बनाना है। हैंडल को दोनों ओर से गोंद से कस के चिपकाइए। क्रम संख्या छह में हमारी एक सुंदर सी कंदील बनकर तैयार है। हमारी रंगीन कंदील बनकर तैयार है।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.